Samosa तो बहुत बार बनाए होंगे और बहुत बार खाए होंगे, आलू का Samosa, पनीर का Samosa. तो चलिए आज नए तरीके से पत्ता गोभी और आलू का Samosa बनाते हैं, और वो भी दो तरीके से, जिसे बनाना बहुत ही आसान और खाने में तो टेस्ट पूछिए ही मत। तो जिसके लिए एक कटोरी मैदा लेंगे, आप चाहे तो ये आटे से भी बना सकते हैं, और थोड़ा सा डालेंगे नमक और थोड़ा सा अजवाइन को इस तरीके से क्रश करके डालेंगे और दो चम्मच तेल डालेंगे। उसके बाद सभी को अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छा सा सॉफ्ट आटा गूँथेंगे। आटा को ज़्यादा सख्त नहीं गूँथेंगे और ना ही ज़्यादा मुलायम गूँथेंगे। जिस तरीके से रोटी बनाते हैं उस तरीके से ही आटा को गूँथ लेंगे। और यहाँ देखिए आटा हमारा अच्छे से गूँथ चुका है। तो चलिए अब आटे को 10 मिनट के लिए रेस्ट करने छोड़ देते हैं और उसके बाद स्टफिंग बना लेते हैं। और स्टफिंग के लिए एक कढ़ाई गरम करेंगे जिसमें दो से तीन चम्मच तेल गरम करेंगे। डाल देंगे आधा छोटी चम्मच जीरा और एक हरी मिर्च और एक मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरीके से लंबे लंबे पतले तरीके से काट लेंगे। उसके बाद प्याज को लगभग एक मिनट के लिए भून लेंगे और फ्लेम को मीडियम रखेंगे। और एक मिनट भूनने के बाद इसमें पत्ता गोभी डाल देंगे और पत्ता गोभी और प्याज को लगभग दो से तीन मिनट तक साथ में भूनेंगे, जब तक कि इसमें का पानी अच्छे से सूख ना जाए। और इसी तरीके से दोनों को दो से तीन मिनट भूनने के बाद आप देखिएगा इसका कलर भी चेंज होने लगेगा और अभी ज़्यादा पत्ता गोभी दिख रहा होगा और इसका क्वांटिटी भी देखिएगा कितना कम हो जाएगा। तो इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे भुनेंगे। और यहाँ देखिए भुनते हुए इसका कलर भी कितना अच्छा हो गया है। तब हम इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे और ये शिमला मिर्च को बारीक काट कर डालेंगे और इसे भी लगभग तीन से चार मिनट तक भुनेंगे। और भुनते हुए आप देखेंगे कि शिमला मिर्च, पत्ता गोभी सारे अच्छे तरीके से पूरा सॉफ्ट हो जाएगा और ये पूरा आधा बच जाएगा। और कलर भी देखिए इसका कितना अच्छा चेंज हो गया है। तो फ्रेंड, आलू का Samosa, पनीर का Samosa तो बहुत बार बनाए होंगे, एक बार पत्ता गोभी का Samosa बनाकर देखिए। और इसमें एक छोटे साइज़ का टमाटर डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद जो भी मसाले डालना है यहीं पे डाल देंगे, ताकि टमाटर के साथ साथ मसाले भी भुन जाए। तो जिसमें आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च और तीखी लाल मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला और स्वाद के हिसाब से नमक। तीखा आप जितना पसंद करते हैं उतना ही डालें। उसके बाद मसाले को इसके साथ भुनेंगे और पानी डालने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा क्योंकि हमने टमाटर को डाला है, तो टमाटर के पानी से ही अच्छे से ये भून जाएगा। और भूनते हुए देखिए इसका कलर भी कितना अच्छा हो गया है और अभी पत्ता गोभी देखिए क्वांटिटी भी कितना कम हो गया है। तो इसी तरीके से लगभग दो से तीन मिनट तक हम भून लेते हैं और फ्लेम को मीडियम रखेंगे।
और उसके बाद ये दो मीडियम साइज़ के आलू है, जिसे अच्छे से मैश करके डालेंगे। और इसे भी सभी के साथ लगभग तीन से चार मिनट तक भुनेंगे। और इसे मसलते हुए भुने ताकि आलू में जो भी गांठ है वो सब निकल जाए। अगर आप इसे मसल सकते हैं तो मसलिए, नहीं तो इस तरीके से मैसर की मदद से भी आप आलू को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इससे आलू में थोड़ा सा भी गांठें नहीं रहेगी और Samosa जब भी हम भरेंगे तो ये फूटेगा नहीं। और इसी तरीके से मसाले को तीन से चार मिनट तक भून लेते हैं। और यहाँ देखिए मसाला कितना अच्छा भुन चुका है और कितना अच्छा मिला मिला दिख रहा है। तो बस अब इतना ही भुनेंगे, उसके बाद ढेर सारा कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देते हैं और इसे मिक्स कर लेंगे, गैस को बंद कर देते हैं और इस स्टफिंग को अब ठंडा होने छोड़ देते हैं। और जब तक स्टफिंग ठंडा हो रहा तब तक देखिए आटे को भी चेक कर लेते हैं। और यहाँ देखिए आटा भी अच्छे तरीके से सेट हो चुका है तो इसके एक समान लोई काट लेंगे। उसके बाद एक पेड़े साइज़ की लोई लेंगे और इसकी रोटी बना लेते हैं। और रोटी इसकी पतली बनाएँगे। जिस तरीके से रोटी बनाते हैं उस तरीके के मोटाई ही रखेंगे। और उसके बाद एक चाकू हो या इस तरीके कटर हो, इसके बीच से काट देते हैं। और काटने के बाद थोड़ा सा स्टफिंग सेंटर में डालेंगे। और स्टफिंग डालने के बाद थोड़ा थोड़ा सा पानी लगाकर देखिए इसे किस तरीके से मोड़ेंगे। और यहाँ देखिए पानी लगाने से थोड़ा सा भी स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगा और इस तरीके से हम चिपका देते हैं। और यहाँ देखिए कितना अच्छा Samosa बन गया है। और इस तरीके से देखिए बना लेते हैं। अगर आप इस तरीके से नहीं बनाना चाहते हैं तो चलिए अब एक दूसरा तरीका बताएँगे। आपको जो भी आसान लगे उसे आप बना लें। और यहाँ देखिए सारा Samosa इस तरीके से हम भरते रहेंगे बीच से स्टफिंग डालकर और इन सभी को बना लेते हैं। आप चाहे तो आपके घर में अगर छोटी मोटी पार्टी हो, बर्थडे पार्टी हो या किटी पार्टी हो तो आराम से इसे बनाकर इस तरीके से रख सकते हैं और जब भी ज़रूरत लगे तब इसे फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए इतना सारा Samosa हमने बना लिया है। तो दूसरा तरीका देखते हैं। तो जिसके लिए बड़ी सी रोटी बनाएँगे और रोटी के जैसे ही पतली बनाएँगे। और इस तरीके से देखिए कटर हो या चाकू की मदद से बराबर साइज़ की देखिए इस तरीके से हम काट लेते हैं। ऐसा करने से आपका Samosa बहुत जल्दी बनेगा और कुछ अलग डिफरेंट टाइप की डिज़ाइन की बनेगी। और इस तरीके से देखिए सेंटर से छोटा छोटा कट कर देंगे ताकि ये देखिएगा डिज़ाइन कितना अच्छा बनेगा। और फिर थोड़ा थोड़ा स्टफिंग डालेंगे। पहले हम सब में सारे स्टफिंग को डाल देते हैं और फिर हम इसे मोड़ना बताते हैं। तो इस तरीके से पहले स्टफिंग को बना रख लीजिए।
और इसे पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस देखिए इस तरीके से सेंटर से उठाइए और इस तरीके से देख सकते हैं आप इसे लपेटते हुए अच्छा सा डिजाइन दे दे। और ये देखिए कितना अच्छा बन गया है। और जो भी मसाला दिख रहा है उसे अच्छे से चिपका देंगे। तो सेम इसी तरीके से देखिए सारे समोसे को बना लेते हैं। और बनाना देखिए कितना आसान है और कितना जल्दी बन भी जाता है। तो इसी तरीके से आप इस सभी को बना लीजिए और आप चाहे तो इसे आराम से स्टोर भी करें और जब भी आपको ज़रूरत लगे तब इसे फ्राई करें और सर्व करें। और यहाँ देखिए इस तरीके से लपेटते हुए इसे डिज़ाइन को इस तरीके से ऊपर कर देंगे और चिपका देंगे। और जो भी मसाला इसमें से झाँक रहा है तो ये भी मत सोचिए कि ये तेल में निकल जाएगा, बिल्कुल भी ये तेल में बाहर नहीं आएगा। तो इसी तरीके से देखिए चिपकाते हुए सारे समोसे को बना लेते हैं। और यहाँ देखिए फ्रेंड, दो तरीके का Samosa कितना अच्छा बन गया है। और इसी तरीके से आप रख दें, जब भी आपको फ्राई करना हो तो आप फ्राई करें। तो चलिए अब समोसे को फ्राई कर लेते हैं। तो जिसे फ्राई करने के लिए मीडियम गरम तेल ले लीजिए और इसमें बारी बारी से एक बैचेस में इस तरीके का Samosa बना के दिखाते हैं और दूसरे बैचेस में दूसरा टाइप का Samosa दिखाएंगे। और इसे दो से तीन मिनट एक साइड से पकने देंगे और फ्लेम को एकदम लो रखें। लो फ्लेम पर देखिएगा Samosa बहुत अच्छा बनेगा और अंदर से भी पकेगा। नहीं तो फ्लेम को ज़्यादा रखेंगे तो ऊपर से पूरा क्रिस्पी बन जाएगा और अंदर से कच्चा ही रहेगा। तो तेल का टेम्परेचर और फ्लेम का अच्छे से ध्यान रखें। और इस तरीके से अलटते पलटते हुए जितना भी आपको क्रिस्पी बनाना है उस तरीके से सारे समोसे को क्रिस्पी क्रिस्पी सेक लीजिए। और इसे फ्राई करने में चार से पाँच मिनट लग जाएगा। और चार से पाँच मिनट में ही देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और देखने से ही आपको टेस्ट का पता चल रहा होगा। तो चलिए इस सभी को निकाल लेते हैं और दूसरे तरीके का Samosa भी हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसे भी एक तरफ से दो से तीन मिनट और फिर दूसरे तरफ से इसे अलटते पलटते हुए क्रिस्पी क्रिस्पी सेक लेंगे और फ्लेम को एकदम लो ही रखेंगे। लो फ्लेम पर Samosa बहुत अच्छा पकेगा। और आप देख सके, सकते हैं कि जो भी स्टफिंग बाहर दिख रहा है बिल्कुल भी निकला नहीं है और कितना अच्छा डिजाइन बन गया है फ्राई होने से। तो सेम इसी तरीके से आपको जो भी सुविधा लगे Samosa बनाने में उस तरीके का डिज़ाइन वाले Samosa आप बनाइए और अपने परिवार में सबको खिलाइए, या बच्चे का बर्थडे हो या किटी पार्टी हो, सब में आप इंजॉय करिए। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं और सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड, दो तरीके का Samosa कितना जल्दी और कितना अच्छा डिज़ाइन का बना है। तो इसे आप हरे धनिए की चटनी हो या टमाटो केचप हो, किसी के भी साथ सर्व करें, बहुत टेस्टी लगेगा। अगर आपने इस तरीके से पत्ते गोभी का Samosa नहीं बनाया है तो एक बार मेरे इस तरीके से आलू और पत्ता गोभी का Samosa बनाकर देखिए और देखिए कितना अच्छा क्रिस्पी क्रिस्पी और कम तेल में बना है। तो तो फ्रेंड, recipe कैसी लगी बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।